मुडिया पूर्णिमा मेला रद किये जाने के बाद श्रद्धालगों को गोवर्धन दर्शन और परिक्रमा करने से रोकने के लिए पुलिस ने अब सक्ती शुरू कर दी है SSP के निर्देश पर पुलिस ने गोवर्धन जाने वाले सभी मार्गों पर पोस्टर चस्पा कर दिये हैं जिसका सोंबार को SSP ने निरिक्षन किया कोरुना की तीसरी लहर को मद्य नजर रखते हुए शासन प्रशासन द्वारा इस बार भी गोवर्धन में लगने वाले मुडिया पूर्णे मा मेले को रद्ध कर दिया गया इसी के साथ गोवर्धन की सीमा में लगे राजिस्थान प्रदेश की श्रधालूं के प्रवेश पर रोक लगा दी गई है लेकिन अन्य प्रदेश से आई श्रधालू गोवर्धन की ओर रोक ना कर सकें इसके लिए एससपी डॉक्टर गोवर्व गोवर्वर के निरदेश पर पुलिस ने कड़े इंतिजाम किये है पुलिस द्वारा मतुरा से लेकर गोवर्धन तक जाने वाले मार्ग पर बड़े बड़े फ्लेक्स लगा कर श्रधालूं से यह अपील की गई है कि वह गोवर्धन ना जाएं इसी के साथ ही गोवर्धन जाने वाले सभी मार्गों पर पुलिस तैनात कर दी गई है जहां चेकिंग के बाद ही केवल 19 वाहनों को जाने दिया जा रहा है जो गोवर्धन और उसके आसपास के इस्थानी अनागरिक है इन वियवस्थाओं को लेकर सोंबार को SSP डॉक्टर गोरव गोवर्धन जगा जगा निरिक्षन भी किया गया और विभिन पॉइंट पर तैनात अधिनस्तों को आवश्यक दिशा निर्देश भी दिये गए इस दोरान हुई बातचीत में SSP द्वारा किये गए कड़े इंतिजाम को लेकर जानकारी दी गई वहां के अरिकारियों को भी पत्र ले जा गया है आपके मार्ग चाहते हैं कि कोई भी व्यक्ति जो यहां पर आना चाहता है वो आने के प्रहेश करें हमने खड़ पर ही इस बार इस मेजे को मनाए जो भी मार्ग हमारे गोवर्दन की तरफ जा रहे हैं चाहे वो इंट्रस्टेट बेरियर्ज हो या शहर की तरफ से एनेच से या बाकी तरफ से जा रहे हैं वहां पर भारी पुलिस दोर लगाया गया है और गोवर्दन पर जान या या शहर कि अजर पर ही तरफ से चाहे हैं जा एक मुद लिए गोवर्दन की तरफ से इस कर यो यवर्दन.